हेलो बहनों एवं भाइयों, आप कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब अच्छे एवं स्वस्थ होंगे। साथियों, आज हम आप लोगों के लिए एक नई रेसिपी लेकर के आए हैं, गोभी और मटर के पराठे। तो चलिए पराठे बनाना स्टार्ट करते हैं। पराठे बनाने के लिए साथियों, एक ये गोभी का हमने ताज़ा फ्रेश हरा फूल लिया है। ये हरा प्याज हमने ले लिया है सागा, दो हरी मिर्च ले ली हैं, एक अदरक का टुकड़ा लिया था साथियों, उसको हमने साफ कर लिया है चाकू से, और थोड़ा सा साथियों ये हमने हरा धनिया लिया है। अब इन सबको हम बारीक बारीक काट लेंगे साथियों, काट करके इनको रखेंगे। हरी मटर साथियों हमने ली थी, ये देखिए एक बाउल ली थी, उसको हमने मिक्सी में पीस लिया है। मोटा मोटा दरदरा पीसा है, बहुत बारीक नहीं पीसना था। और ये गोभी का फूल देखो काट लिया है इसको अच्छे से। प्याज जो एक लिया था हरा, उसको भी बारीक हमने काट लिया है, ये देखिए। अदरक का जो एक टुकड़ा लिया था साथियों, वो भी हमने ये देखिए बारीक काट लिया है चाकू से। और दो हरी मिर्च ली थी, उनको भी इसी प्याज में काट के हमने रख लिया है। साथियों पराठे बनाने के लिए हमने आटा लिया है, ये देखिए ढाई सौ ग्राम के आसपास आटा है। दो छोटे बाउल, छोटा बाउल है उसके बराबर है, ढाई सौ ग्राम के आसपास आटा है। अब साथियों इसमें हम ये अजवाइन लेंगे एक चम्मच और हाथ से इस तरीके से रगड़ करके इस आटे में इसको डाल देंगे। ये देखिए अजवाइन के साथियों खुशबू बहुत अच्छी आती है और ये पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसमें साथियों एक चम्मच ही हम हींग डालेंगे, एक टेबल स्पून ये हम इसमें जो है रिफाइंड ऑयल डालेंगे साथियों। और इसमें थोड़ा सा हम ये नमक डालेंगे स्वादानुसार और इसको सबको मिक्स करेंगे अच्छे से। अभी पानी नहीं मिलाएंगे, पहले ये जो रिफाइंड ऑयल और ये नमक और अजवाइन डाला है इसको हम अच्छे से इस आटे में मिला लेंगे, ताकि ये पूरे आटे में सब जगह मिल जाए, मिक्स हो जाए अच्छे से और सारे पराठों में लगभग बराबर जाए, नहीं तो वो एक जगह रह जाएगी। और साथियों आटा गूंदने के लिए हमने पानी थोड़ा सा गुनगुना कर लिया था। आप जब भी पराठा के लिए आटा गूंधें तो पानी जो है थोड़ा सा गुनगुना कर लें, तो उससे जो है पराठे बहुत अच्छे बनते हैं, सॉफ्ट बनते हैं, बहुत बढ़िया बनते हैं और आटा भी बहुत अच्छा गूंद के तैयार होता है। ये विशेष ध्यान रखें।
इस तरीके से आटे को गूंद लेंगे। ये देखिए आटा आपका बहुत अच्छा गूंधा होना चाहिए। थोड़ी सी इसमें मुक्केबाजी करेंगे आटे के साथ। इस तरह से थाली का जो है आटा आटे से ही साफ कर लेंगे बढ़िया सा, और इसको ढक करके सेट होने के लिए पाँच से दस मिनट के लिए रख देंगे साइड में। साथियों गैस पे कढ़ाई चढ़ा देंगे, उसमें थोड़ा सा तेल डाल के, सरसों के तेल डाला है हमने, थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और जो हमने गोभी मटर ये सब काट के रखा था वो हम अब मसाला तैयार करेंगे। ये देखिए लहसुन हरा प्याज सब इसमें डाल दिया है और इसको अच्छे से भून लेंगे। ये साथियों हम मसाला जो है पराठे के अंदर भरने के लिए तैयार कर रहे हैं, पराठा भर के बनाएंगे। काट गोभी काट के रखी थी वो भी इसमें डाल देंगे, इसको भी पकाएंगे। और मटर जो पीस के रखी थी वो भी अब इसमें डाल देंगे। इसमें साथियों थोड़ा सा जो है गरम मसाला डाल देंगे, थोड़ा सा एक कुटा लाल मिर्च रखते हैं हम वो डाल देंगे इसमें। आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे इसमें साथियों। ये थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल देंगे। और एक चम्मच इसमें हींग डालेंगे। और ये थोड़ा सा जो है हम चाट मसाला भी इसमें डालेंगे। और स्वादानुसार नमक डालेंगे इसमें। और इसको अच्छे से पकाएंगे। साथ ही उसमें पानी नहीं डालेंगे बहुत ज़्यादा, हल्का सा छींटा मार देंगे पानी का। ये देखिए इस तरीके से, क्योंकि इसको सूखा रखना हमने हमें, और इसको ढक करके करीब चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे। इसको चलाते रहेंगे इस तरीके से। ये देखिए पक गया है लगभग।
अब इसमें धनिया कटा हुआ डाल देंगे, जो धनिया हमने काट के रखा था। ये मसाला तैयार हो गया है साथियों पराठे में भरने के लिए। बहुत अच्छी खुशबू आ रही मसाले से। इसको भुरभुरा कर लेंगे थोड़ा सा बढ़िया सा और एक प्लेट में इसको निकाल लेंगे। ठंडा होने के लिए साथियों इसको साइड में रखेंगे। ये देखिए बहुत अच्छा मसाला तैयार हुआ है पराठे में भरने के लिए। और साथियों हम इस बीच में जब तक ये ठंडा हो रहा है, आटा सेट हो रहा है, चटनी बना लेंगे। ये टमाटर देखिए मैंने भून लिया था, लहसुन भी भून लिया था, अदरक मैंने काट ली है, धनिया काट ली, हरी मिर्च काट ली है और इसमें स्वादानुसार नमक डाल देंगे और इसकी चटनी हम बना के रख लेंगे। अब साथियों पराठा बनाना स्टार्ट करेंगे। इस तरीके से देखिए आटे की लोई लेंगे और इस तरीके से कटोरे नुमा बनाएंगे और इसमें ये मसाला जो तैयार किया है भरने के लिए वो इसमें भरेंगे। ये देखिए करीब दो से ढाई चम्मच तक इसमें भरेंगे अच्छे से। और इस तरीके से देखिए इसको पैक करेंगे। ये हल्के हाथ से इसको इस तरीके से गोल गोल घुमा के चला लेंगे, बहुत तेज़ नहीं दबाएंगे इसको। और थोड़ा सा सूखा आटा लगा करके हल्के हाथ से ही इसको बेल लेंगे। ये देखिए ये ये ध्यान रखेंगे, बहुत तेज़ दबा के नहीं बेलना है, हल्के हाथ से ही बेलना है इसको, पराठे को। पराठा आप किसी भी शेप में बना सकते हैं साथियों, हम गोल बनाएंगे पराठा। गोभी और मटर का पराठा बहुत अच्छा बनता है साथियों, बहुत ही टेस्टी बनता है। तवा रख दिया था गैस पे साथियों, गर्म हो गया, उस पर ये डाल दिया है। पलट के देखेंगे दूसरी तरफ पक गया है। अगर पक गया है तो इसको इस तरीके से ये देखिए बहुत अच्छा चित्तीदार पक रहा है पराठा साथियों। आप देखते रहिए, बहुत अच्छा बनेगा पराठा। ये देखिए साथियों मैं मक्खन इसमें लगा रहा हूँ, मक्खन से पराठा बना रहा हूँ आज।
बहुत अच्छे पराठे बनेंगे आज। फिर पलट लेंगे, इधर भी मक्खन लगाएंगे इसमें। पूरे पराठे में अच्छे से मक्खन लगा देंगे और इसको पलट पलट करके सेकेंगे इधर उधर दोनों तरफ। गैस धीमी ही रखेंगे साथियों, बहुत तेज़ नहीं करेंगे। बहुत तेज़ करेंगे तो पराठा जल जाएगा, फूलेगा नहीं। धीमी आंच पर पलट पलट के पकाएंगे तो ये बहुत अच्छा फूलेगा, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही लाजवाब पराठा बनेगा। आप देखते रहिए। इस तरीके से कलछल से इसको देखिए, बहुत ही चित्तीदार, बहुत ही अच्छा पराठा बन रहा है साथियों। अभी ये पराठा फूलेगा, देखिएगा बहुत ही अच्छा फूलेगा पूरा पराठा, बहुत ही क्रिस्पी पराठा बनेगा। ये देखिए फूलना स्टार्ट हो गया है साथियों पराठा। ये, ये देखिए जी पूरा पराठा फूलेगा साथियों। ये देखिए, ये देखिए पूरा पराठा फूल गया है। ये बहुत ही चित्तीदार पराठा है। एक प्लेट में इसको निकाल लेंगे साथियों। ये देखिए इसी तरीके से और भी पराठे बना लेंगे। ये देखिए दूसरा पराठा बना रहे हैं, इसको भी उसी तरीके से बनाएंगे, भरेंगे इसमें मसाला और इस तरीके से पैक कर देंगे। इसे भी अलट पलट करके पकाएंगे दोनों तरफ साथियों। इधर भी इसमें मक्खन लगा देंगे।
ये देखिए साथियों, ये भी पूरा पराठा फूल गया है। ये ये देखिए है, पूरा पराठा पक गया है। और बहुत अच्छा, बहुत ही क्रिस्पी पराठा बन रहा है। ये देखिए, ये देखिए पूरा पराठा फूल गया। और धीमी आंच पे ही इस तरीके से देखिए चित्तीदार पराठे बनाइए आप। ये देखिए, ये बहुत लाजवाब पराठा बना है साथियों। इस तरीके से साथियों सारे पराठे सेंक लेंगे हम। ये देखिए पराठे बना के सब रख लिए हैं मैंने, आपको पराठा दिखाता हूँ कितना बढ़िया, कितना स्वादिष्ट पराठा बना है। ये देखिए बहुत ही लाजवाब पराठा बन के तैयार हुआ है साथियों। ये देखिए, अब इसको साथियों हम दही और चटनी के साथ सर्व करेंगे। ये देखिए, तो साथियों ये पराठा बनाने का तरीका अगर मेरा आपको अच्छा लगा हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एवं कमेंट करें। यदि साथियों आप चैनल पर नए हों तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना न भूलें। साथियों पूरा वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।